हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. आज है दोस्तों 16 मई और 16 मई को आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण सुनवाई होनी थी बीएड वर्सेस बीटीसी मामले की इलाहाबाद हाई कोर्ट में। सुनवाई हुई भी लगभग 12 बजे सुनवाई हुई, लेकिन सिर्फ 2 से 3 मिनट तक ही सुनवाई हो सकी और उसके बाद रिवाइज्ड लिस्ट में मामले को डाल दिया गया, यानी कि लंच के बाद एक बार फिर से इस पर बहस होनी थी, लेकिन समय नहीं मिल पाया और लंच के बाद दोबारा से इस मामले की आज बहस नहीं हुई। फाइनली लेटेस्ट अपडेट ये है कि फिर से कल यानी 17 मई को अगली डेट लगा दी गई है कोर्ट नंबर 32 में। तो कल इस मामले की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सुनवाई होनी है। देख सकते हैं पंद्रह बारह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस रिट नंबर है जिसे प्रतीक मिश्रा ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगाया है। ये पूरा मामला डिपेंड है राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट के उस जजमेंट की जिसके तहत बीएड को प्राथमिक से बाहर कर दिया गया है। वही ऑर्डर इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगाया गया है और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने फिलहाल UPTET 2021 रिजल्ट जारी करने पर रोक लगा दी है, यानी कि सर्टिफिकेट वितरण पीएनपी अभी नहीं कर सकता। अब देखना होगा कल इस मामले में क्या होता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण सुनवाई होनी है। आप लोगों को सारी अपडेट इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। आज ज़्यादा सुनवाई हो नहीं पाई जिसकी वजह से कोई निष्कर्ष नहीं निकल सका। बीएड प्राथमिक में रहेगा या नहीं रहेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है और देश के अलग अलग हाई कोर्ट में, चाहे वो पश्चिम बंगाल हो, हरियाणा हो, दिल्ली हो, तमाम जगहों पर ये मामले कोर्ट में चल रहे हैं। डीएलएड वाले छात्रों की ये कोशिश है कि बीएड को किसी तरीके से प्राथमिक से बाहर कर दिया जाए ताकि उन्हें मौके ज़्यादा मिलें और डीएलएड वाले अभ्यर्थियों को आराम से प्राथमिक में नौकरी मिल सके। इसके पीछे का एक बड़ा लॉजिक ये है कि बीएड को इस वजह से प्राथमिक में लाया गया था क्योंकि उस समय डीएलएड के अभ्यर्थी पर्याप्त नहीं थे। अब इस समय डीएलएड के अभ्यर्थी पर्याप्त हैं, उनको खुद ही नौकरी नहीं मिल पा रही है, इतनी ज़्यादा संख्या हो गई है। ऐसे में बीएड को प्राथमिक में शामिल ना किया जाए। लेकिन 28 जून 2018 को एनसीटीई ने एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसके तहत बीएड प्राथमिक में शामिल हुआ और उसी के तहत उनहत्तर हज़ार की शिक्षक भर्ती में उत्तर प्रदेश में भी बीएड वाले अभ्यर्थी शामिल हुए और आज वो नौकरी भी कर रहे हैं। लेकिन जोधपुर की हाई कोर्ट ने एनसीटीई के उस नोटिफिकेशन को भी रद्द कर दिया है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बिंदु है। और, और राजस्थान के बीएड वाले अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हो रही है। वहाँ पर बीएड का बचाव एनसीटीई, भारत सरकार, एमएचआरडी मिनिस्ट्री कर रही है। तो सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसला होगा और वो पूरे देश में लागू होगा और जो अलग अलग राज्यों में विवाद चल रहे हैं वो भी समाप्त हो सकेगा। लेकिन फ़िलहाल इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 12 मई को एक महत्वपूर्ण आदेश दिया था, जिसके तहत यूपी टेट के सर्टिफिकेट वितरण पर रोक लगा दिया गया था। 16 मई यानी आज की डेट लगी थी। आज ज़्यादा सुनवाई कुछ देखने को नहीं मिली और फिर से 17 मई यानी कल की डेट इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई है। देखना होगा कल क्या होता है। जो भी अपडेट होगी आपको सूचना दिया जाएगा। बिल्कुल लेटेस्ट और ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। जब कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है तभी न्यूज़ आपको दी जाती है। लगातार दिन भर वीडियो बनाकर आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं किया जाता है। तो जुड़ जाइएगा अभी के अभी। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है, वहाँ पर भी बहुत सारी न्यूज़ आपको प्रोवाइड कराई जाती है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और हमारे साथ जुड़े रहें।